नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। और FTR वीडियो सीरीज में इंडियन ज्योग्राफी के क्वेश्चन के संग्रह लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। इस वीडियो से हम भारत के भूगोल के MCQ सॉल्व करेंगे और MCQ सॉल्व करते समय ये ध्यान दिया जाएगा कि उन प्रश्नों को ही डील किया जाए जो एक बहुत ही वृहद कंसेप्ट को डील करता हो, और साथ ही विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों को या फिर किसी अन्य राज्य के पीएससी या पीसीएस के जो प्रश्न होंगे उनको भी यहाँ पर कंसिडर किया जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न से। सबसे पहला प्रश्न है, यदि हिमालय पर्वत श्रेणियां नहीं होती तो भारत पर सर्वाधिक संभाव भौगोलिक प्रभाव क्या होता? यह भी एक कथन रूप पर आपको यह प्रश्न दिख रहा होगा। पहला कथन कहता है, देश के अधिकांश भाग में साइबेरिया से आने वाली शीत लहरों का अनुभव होता। यह है पहला कथन। दूसरा कथन कहता है, सिंधु गंगा मैदान इतनी सुविस्तृत जलोढ़ मृदा से वंचित होता। और फिर तीसरा कथन है, मॉनसून का प्रतिरूप वर्तमान प्रतिरूप से भिन्न होता। इन तीन कथनों के बाद आपसे यह प्रश्न में ये आपसे उम्मीद कर रहा है कि आप सही कथनों का चयन करें और चार ऑप्शन भी आपके सामने रखे हुए हैं। तो चलिए इन तीनों कथनों को हम डील करते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा गया है हिमालय पर्वत श्रेणियां, अर्थात बृहद हिमालय, मध्य हिमालय और लघु हिमालय, अर्थात बृहद हिमालय, लघु हिमालय और बाह्य हिमालय, इन तीनों के बारे में एक सामूहिक रूप में एक क्वेश्चन पूछा गया है। सबसे पहले कथन के बारे में हम डील करते हैं। पहला कथन ये कहता है कि अगर हिमालय नहीं होता तो साइबेरिया से आने वाली शीत लहरों का अनुभव होता। तो ऐसा ये कथन सही है या गलत है, तो जरा इसे हम समझते हैं। जब हम हिमालय की स्थिति देखते हैं तो हम क्या देखते हैं कि हिमालय और हिमालय के उत्तर पर यहाँ पर हमें तिब्बत दिखेगा और हिमालय तिब्बत के ऊपर भी आपको फिर यहाँ पर साइबेरिया आपको प्राप्त होगा। या फिर आप कह सकते हैं कि जो स्थिति आप देख रहे हैं भारत की विश्व के आधार पर, तो मध्य से गुजरती है कर्क रेखा और कर्क रेखा के ऊपर ये साइबेरिया और हिमालय स्थित है। अब यहाँ पर अगर आप कर्क रेखा के बारे में जानकारी आपको है तो आपको पता होगा कर्क रेखा उत्तर की वो सबसे अधिकतम बिंदु है जहां पर सूर्य लंबवत होता है। कब होता है? तो ये जून के 22 जून के आसपास यहां पर सन अपने नॉर्दर्न मूवमेंट पर पहुंचता है। इसके ऊपर सन रेस परपेंडिकुलर नहीं गिरती। मकर रेखा और कर्क रेखा की ये खासियत है कि ये northern most point and southern most point show करता है जहां पर सन रेस साल भर में कभी ना कभी परपेंडिकुलर आए। अब इसके उत्तर पर अगर आप देखें, कर्क रेखा के उत्तर पर अगर आपको देखें तो यहां पर अब साइबेरिया हिमालय आपको देखने को मिलता है। जब सूर्य दक्षिणायन पर हो या अपने साउथवर्ड मूवमेंट पर हो, ये आपको सितंबर के बाद देखने को मिलेगा। दिसंबर पर वह मकर रेखा के ऊपर पहुंच जाएगा।
दिसंबर के आसपास जब वह मकर रेखा के ऊपर है तब आप यह देखेंगे कि भारत क्योंकि उत्तरी गोलार्ध पर है तो यहां पर शीत ऋतु चल रही होगी, विंटर सीजन चल रहा होगा। और विंटर सीजन क्योंकि भारत पर और भारत के उत्तर वाले भाग पर है और हिमालय के भी उत्तर वाले भाग पर है, तो यहां पर जो तापमान होगा वह कम होगा और कम तापमान हो जाने के कारण यहां पर उच्च वायुदाब बना रहेगा। अब यहां पर तापमान कम है, अर्थात यहां पर से जो भी हवाएं निकलेंगी, जो भी हवाएं यहां से प्रभावित होंगी, उनका भी तापमान होगा, वो भी ठंडी होंगी। और जब ये ठंडा वाला क्षेत्र आप देख रहे हैं तो अमूमन उच्च वायु दाब भी यहां पर बना रहेगा और पवन उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर प्रभावित होती हैं, वायु दाब की इस विसंगति को बैलेंस करने के लिए। तो जब ये शीतलहर भारत की ओर आएगा तब हिमालय एक प्राकृतिक बैरियर की तरह उसको रोकेगा, क्योंकि हिमालय की अगर आप विस्तार को देखें पश्चिम से पूर्व की ओर तो लगभग 2400 किलोमीटर तक ये विस्तारित आपको देखने को मिलता है और इसमें अलग-अलग समांतर फैली हुई श्रेणियां हैं, ट्रांस हिमालय, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और बाह्य हिमालय। तो जब ये शीत लहरें आएंगी साइबेरिया से तब हिमालय उनको रोकेगा प्रभावित होने से भारत के मुख्य भूभाग में। तो पहला कथन बिल्कुल सही कहता है कि जब हिमालय नहीं होता तो जो शीतलहर यहां पर अभी नहीं आ रही है उस समय वो शीतलहर आ जाती, और ये ठंडी लहरें जब भारत के भूभाग में आती तो आज जिस प्रकार की प्राकृतिक प्रवृत्ति आप भारत की देख रहे हैं, इस शीतलहरों के कारण वह प्रवृत्ति आप नहीं देख पाते। अब हम दूसरे कथन की सत्यता को जांचते हैं। दूसरा कथन कहता है कि सिंधु और गंगा नदी की जो आप स्थिति देख रहे हैं विस्तृत जलोढ़ मिट्टी से, उससे वंचित हो जाता। तो बिल्कुल हम यह देखते हैं कि हिमालय का निर्माण सेनोजोइक काल पर हुआ है। सेनोजोइक के टर्शरी युग पर अगर आप देखें तो आपको हिमालय के अलग-अलग कालों पर हिमालय का बनता हो, बन, हिमालय बनता हुआ दिखेगा विभिन्न चरणों पर। अब हिमालय जब यहाँ पर बन गया तब हिमालय की बहने वाली जो नदियां थी वो भारत की ओर में प्रभावित। हिमालय वलन की प्रक्रिया के द्वारा उसका उत्थान होता है due to collision of Eurasian plate and Indian plate. तो जब ये जो नदियां थी हिमालय की नदियां, ये भारत के मुख्य भाग की तरफ प्रभावित होने लगती हैं, क्योंकि हिमालय का जो स्लोप है, जो उसका ढाल है, वो ज़्यादा तीव्र है भारत की ओर, या फिर आप कह सकते हैं कि दक्षिण की ओर हिमालय का स्लोप तीव्र है। अब क्योंकि ये हिमालय यंग माउंटेन भी कहलाता है, क्योंकि इसका उत्थान जैसे मैंने आपको बताया सबसे नवीन काल पर, सेनोजोइक काल पर बनता हुआ दिखता है।
तो इस पर्वतों की जो मैच्योरिटी थी वो वीक थी और जब नदियां यहाँ से फ्लो करती हैं, नदियों में जल की मात्रा भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि यहाँ की नदियाँ सदा नीरा होती हैं। यहाँ पर पानी मानसून से भी प्राप्त होता है और जब वर्षा नहीं होती तो हिमनदों के पिघलने से भी इसमें जल मिलता रहता है। तो जब जल की मात्रा भी है और एक गुरुत्वाकर्षण ढाल के रूप में ताकत देता है और यंग माउंटेन से अच्छा खासा यहाँ पर हम देखेंगे इरोडेड मटेरियल या निक्षेपण लेकर वो भारत में आएगा या फिर हिमालय अपने दक्षिण की ओर आएगा। और यही सेडिमेंट्स जब आकर समतल भूमि एक बनाता है जलोढ़ मिट्टी के द्वारा, तब आप देखेंगे कि एक समतल भूमि का निर्माण होता है जिसे आप सिंधु गंगा मैदान भी कहते हैं, जो निर्मित हुआ है जलोढ़ मिट्टी के संग्रहित होने से। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि मानसून के प्रतिरूप में भी परिवर्तन होता। देखिए, जब हिमालय का उत्थान हुआ, जब यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट टकराते हैं तो इनके टकराव से हम देखते हैं कि भूमि उठती है, उत्थित भूखंड बनता है। और यही उत्थित भूखंड जब आप देखेंगे तो एक जो हिमालय वाला भाग बना और इसी टकराव के साथ में इसी कंप्रेशन फोर्स के कारण तिब्बत का पठार भी उठता है। और जब उत्तरायण के दौरान सूर्य जो है कर्क रेखा की ओर आता है या फिर भारत के उत्तर पर आता है तो ये सूर्य की किरणें तिब्बत पर पड़ती हैं। और तिब्बत क्योंकि बहुत बड़े क्षेत्र तक विस्तृत है और अपने आसपास के क्षेत्रों से ऊंचा होने के कारण तुलनात्मक रूप से 2 से 3 डिग्री सेल्सियस अधिक गर्म हो जाता है। अब ये गर्म हो जाने के कारण यहां पर निम्न वायु दाब का निर्माण होता है। तो सूर्य क्यों है? अब सूर्य उत्तर पर है भारत के और तिब्बत पर भी तापमान ज्यादा हो जाने से निम्न वायु दाब है। मतलब कि जो निम्न वायु दाब की तीव्रता होनी चाहिए उत्तर भारत में वो काफी तेज हो जाती है। ज्यादा अगर निम्न वायु दाब की जो तीव्रता है अगर वो अधिक हो गई तो अधिक मात्रा से हिंद महासागर से पवनें भारत की ओर आएंगी और अपने साथ में मॉइस्चर भी लेकर आएंगी और भारत जैसे बड़े भूभाग में मानसून करवाएंगी। अगर हिमालय नहीं होता तो तिब्बत नहीं होता, तिब्बत नहीं होता तो जो लो प्रेशर हमको यहाँ पर चाहिए मानसून को अट्रैक्ट करने के लिए वो भी नहीं होते। तो इस प्रकार से ये तीनों ही कथन सही हो जाते हैं और हमारा सही ऑप्शन बन जाता है ऑप्शन डी। चलिए पहले प्रश्न को हमने यहां पर समझ लिया, अब हम आते हैं दूसरे प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है भारत में भू आकारों की रचना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर मनन कीजिए। चार कथन है। संरचनात्मक दृष्टि से मेघालय पठार दक्कन पठार का ही विस्तारित भाग है। कश्मीर घाटी की रचना एक समभिन्नति में हुई है। गंगा मैदान की रचना एक अग्रगर्त में हुई है। और चौथा कथन कहता है हिमालय की उत्पत्ति भारतीय प्लेट, यूरोपियन प्लेट और चीनी प्लेट के त्रिकोणीय अभिसरण के फलस्वरूप हुई है।
तो चलिए इन चारों कथनों की सत्यता पहचानते हैं और नीचे दिए गए जो कथन, जो कूट हैं, जो सही ऑप्शन है उसको भी पहचानते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है संरचनात्मक दृष्टि से मेघालय का पठार दक्कन पठार का विस्तारित भाग है। देखिए, जब हम उत्तरी पर्वतमालाएं पढ़ते हैं जिसमें मुख्य रूप से हिमालय का अध्ययन किया जाता है, तो ट्रांस हिमालय, हिमालय और पूर्व की हिमालय और पूर्वी पहाड़ियों को भी पढ़ते हैं। जब हम पूर्वी पहाड़ियों को पढ़ते हैं अर्थात पटकई बम, मिकिर, मिशीबम, नागा हिल्स, मिजो हिल्स, इसकी बात करते हैं तो ये इसकी जब संरचनात्मक आप, अ, दृष्टि से देखेंगे तो इसकी संरचनात्मक दृष्टि से आपको पता चलेगा कि इसका निर्माण बहुत ही नवीन युग पर हुआ है, अर्थात वह हिमालय का ही एक भाग है जो सिंटेक्सियल बैंड के आधार पर दक्षिणवर्ती तौर पर मुड़ चुका है। लेकिन जब आप मेघालय के पठार को देखें जहां पर गारो, खासी, जयंतिया आपको दिखता है, इसकी जब आप संरचना देखेंगे तो ये आपको बहुत पुराना दिखेगा। अर्थात हमारा जो प्रायद्वीपीय भारत है, यह प्रायद्वीपीय भारत सबसे पुराना भाग बनता है। यह प्रायद्वीपीय भारत से ये मेघालय का पठार अलग कैसे हुआ? एक प्रक्रिया हुई, भ्रंश प्रक्रिया हुई, जहां पर एक गैप बना। इस गैप को मालदा गैप कहते हैं, जो राजमहल हिल और गारो गैप के बीच में देखने को मिलता है। यही मालदा गैप बनता है जब नदियां, ब्रह्मपुत्र नदियां, गंगा नदियां लाकर यहां पर निक्षेपण करती हैं तो यह मालदा गैप कहलाता है। तो प्रायद्वीपीय भारत और मेघालय के पठार की जो संरचनात्मक दृष्टि से जो बनने का जो उम्र है वो लगभग लगभग समान है। तो इस आधार पर हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि मेघालय का पठार हिमालय का भाग नहीं अपितु प्रायद्वीपीय भारत का एक भाग बनता है। दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है कि कश्मीर घाटी की संरचना एक समभिन्नति में हुई है। तीसरे कथन की अगर हम देखें, गंगा मैदान का निर्माण एक अग्रगर्त में हुआ है। एडवर्ड सुएस नाम के एक भूगोल शास्त्री थे, इन्होंने एक थ्योरी दिया एलुविएशन ऑफ फोरडीप या अग्रगर्त का जलोढ़ीकरण। इसमें इन्होंने ये कहा कि जब हिमालय का उत्थान हुआ, जब यूरोपियन प्लेट और भारतीय प्लेट टकराने से वलन की प्रक्रिया से तीन अलग-अलग चरणों पर हमें हिमालय बनता हुआ दिखता है, तब उसी दौरान हिमालय के दक्षिण पर एक अग्रगर्त बना, फोरडीप बना। आप उसे गड्ढेनुमे आकार से भी समझ सकते हैं। जब ये आकार धारण कर लिया तो हिमालय की नदियां और प्रायद्वीपीय भारत की नदियां उत्तर और दक्षिण से लाकर इस अग्रगर्त में अपने द्वारा लाए गए जो निक्षेपण थे उनको यहां पर भरते गए और इस भरण की प्रक्रिया के द्वारा एक समतल भूमि बनी जिसको आप गंगा का मैदान कहते हैं। तो ये हो गया आपका तीसरा स्टेटमेंट, ये भी बिल्कुल सही है। अब हम आते हैं चौथे स्टेटमेंट के। चौथे स्टेटमेंट पर यूरोपियन प्लेट और भारतीय प्लेट के टकराव के बारे में जो बात कही गई है वो बिल्कुल सही है, लेकिन चीनी प्लेट का हिमालय की प्रक्रिया पर या हिमालय के बनने पर कोई भी विशेष भूमिका नहीं देखी जाती। इस आधार पर हमारा चौथा जो कथन है वो गलत साबित हो जाता है। तो सही ऑप्शन अगर हम देखें तो सही ऑप्शन के रूप पर हमें मिलता है एक, दो और तीन सही, अर्थात ऑप्शन ए।
तो इस तरीके से हमारा दूसरा प्रश्न भी समाप्त होता है। अब हम आते हैं तीसरे प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? पहला कथन कहता है भौमिकीय दृष्टि से प्रायद्वीपीय क्षेत्र भारत का प्राचीन भाग है। दूसरा कथन कहता है हिमालय विश्व में सबसे नवीन वलित पर्वतों को प्रदर्शित करता है। और सी ऑप्शन कहता है भारत के पश्चिमी समुद्र तट का निर्माण नदी की जमाव क्रिया द्वारा हुआ है। और आखिरी कथन कहता है भारत में गोंडवाना शिलाओं में कोयले का बृहत्तम भंडार है। तो इसे इस इसके सही जवाब को जाने के लिए हमें जब से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है तब से विभिन्न समय काल पर भारत में कौन से ऐसे भौगोलिक घटनाएं घटित हुए हैं जिसके आधार पर भारत की ये वर्तमान की संरचनाओं का निर्माण हुआ है, उसका एक ओवरव्यू हमें जानना जरूरी है। तो चलिए समझते हैं। जब आप कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी देखते हैं तो आपको पता है कि पूरी पृथ्वी जो है वो दो भागों पर विभाजित थी। जो भूमि वाला भाग था उसे पेंजिया कहा जाता था और जो जल वाला भाग था उसे पेंथलासा कहा जाता था। इस पेंजिया में ही कहीं किसी समय हमारा भारतीय प्लेट भी अंदर में जुड़ा हुआ था। अब इस भारतीय प्लेट के बारे में अगर जानकारी देखी जाए तो भारतीय प्लेट तीन छोटे प्रोटोकॉन्टिनेंट से जुड़कर बना हुआ था, अर्थात इसमें टकराव तो हो रहा था, अचानक से गोंडवाना लैंड टूटकर अलग तो नहीं होगा। इसमें हम ये देखते हैं कि कुछ हलचल मची जरूर थी, जैसे कि यहाँ पर आप अरावली, सिंहभूम और धारवाड़ तीन छोटे प्रोटोनेंट कॉन्टिनेंट देखने को मिलते हैं। ये किस दौर की बात हो रही है, तो ये सबसे पुराने प्री कैम्ब्रियन एरा की बात हो रही है। समय आगे बढ़ता है, आगे बढ़ते हुए हम यहाँ पर, अच्छा एक इसमें विशेष चीज़ ध्यान दीजिएगा कि ये अरावली, सिंहभूम और धारवाड़ प्लेट के आसपास जहाँ पर ये टकराव हुआ था वहीं पर ही कुछ वलित पर्वतों का निर्माण हुआ था। जैसे आपको यहाँ पर आपको हिम भारत के उत्तर पश्चिम पर अरावली दिखेगा, मध्य पर विंध्यन दिखेगा, आपको उत्तर पूर्व वाले भाग पर छोटा नागपुर का पठार दिखेगा और साथ ही इन्हीं क्षेत्रों पर आपको नदियां भी प्रभावित होते हुए दिखेंगी, जैसे आपको यहाँ पर नर्मदा दिखेगी, यहाँ पर सोन दिखेगी और यहाँ पर गोदावरी दिखेगी। तो अर्थात अरावली पर्वत भी एक फोल्डेड माउंटेन है, लेकिन वो यंग नहीं है, वह क्या है, ओल्डेस्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्री कैम्ब्रियन के बाद फिर जब हम पेलियोजोइक काल पर आते हैं, पुराजीवी काल पर आते हैं, इस काल के एक युग पर, अंतिम युग पर लगभग आप कह सकते हैं गोंडवाना टाइम या पर्मियन काल आता है। लगभग ये 290 मिलियन वर्ष पूर्व के आसपास की बात है, जहां पर हम क्या देखते हैं कि जो ये सिंहभूम वाला क्षेत्र है वहां पर भ्रंश घाटी होती है, वहां पर भ्रंश होती है, अर्थात दो प्लेटें एक दूसरे से विभाजित होती हैं। बीच का हिस्सा जब नीचे धंस जाता है तो एक घाटी नुमा आकार धारण करता है। अब क्योंकि ये ड्यू टू फॉल्टिंग हुआ था, भ्रंश के कारण हुआ था, इसलिए इसे भ्रंश घाटी कहते हैं।
तो गोंडवाना काल आते आते तक पृथ्वी में जीवन आ चुका था, वृक्ष आ चुके थे, और जब ये भ्रंश यहाँ पर बनता है, धंसता है, तो इस क्षेत्र की जो वनस्पतियां थी वह भी उस गड्ढे में जाकर जम जाती हैं। और आगे चलकर यही वाला भाग यहाँ पर गोंडवाना वाला भाग, यहाँ पर यहाँ की शैल समूह को हम गोंडवाना शैल समूह कहेंगे क्योंकि गोंडवाना काल पर हुआ था, और यहाँ पर कोयले मिलने लगेंगे। चलिए, तो आप पहले इन सारी चीजों को समझ लें, फिर उसके बाद कथनों पर हम जाएंगे। पेलोजोइक के बाद जब मेसोजोइक काल आता है तो मेसोजोइक काल पर हम देखते हैं कि यह जो इंडियन प्लेट का पश्चिम वाला भाग है, यहाँ पर दरारें विकसित होती हैं और यह पश्चिम वाला भाग टूटकर अलग हो जाता है, जो जाकर अफ्रीका के समीप स्थित हो जाता है मेडागास्कर के रूप में। और यह वाला भाग हम देखते हैं कि एक तीव्र ढाल का आकार धारण कर लेता है। जब भी कोई एक चीज दूसरे से टूटती है तो जहां पर टूटने का या जो जोड़ होता है वहां पर हमें ढाल खड़ी देखने को मिलती है। तो यहां पर पश्चिम पर, या फिर आप कह सकते हैं पश्चिमी घाट का पश्चिम भाग तीव्र ढाल का हमको देखने को मिलने लगता है। इसी मेसोजोइक काल पर क्रिटेशियस टाइम पीरियड पर हम देखते हैं कि गोंडवाना लैंड का विखंडन होता है और सेनोजोइक आते आते तक यहां से इंडियन प्लेट चला जाता है, यूरेशियन प्लेट की तरफ चलने लगता है, गतिमान हो जाता है। और जाकर जब टकराता है, जब संपीड़न बल लगता है इन दोनों के बीच में, क्योंकि ये अभिसारी प्लेटें होती हैं, कन्वर्जेंट प्लेट होती हैं, जब ये टकराती हैं तो इन कंप्रेशन फोर्स के कारण एक जियोसिंक्लाइन फॉर्म करता है, भूसन्नति जिसे कहते हैं, और यहाँ पर फिर वलित पर्वतों की एक श्रृंखला बनती हुई दिखती है, जो सबसे नवीनतम काल या फिर आप कह सकते हैं सेनोजोइक पर हुआ है। तो इतनी सारी जानकारी के आधार पर अब हम कथनों को देखते हैं कि कौन सा सही है। भौमिकी दृष्टि से प्रायद्वीपीय क्षेत्र भारत का प्राचीन भाग है, बिल्कुल, क्योंकि जो हमारा प्रायद्वीपीय भारत है इसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन के आर्कियन काल पर ही हो चुका था। फिर उसके बाद हिमालय विश्व में सबसे नवीन पर्वतों को प्रदर्शित करता है। सेनोजोइक काल के टर्शियरी पीरियड पर हुआ, अर्थात पैंसठ मिलियन वर्ष पूर्व से लेकर दो मिलियन वर्ष पूर्व तक हिमालय की उत्पत्ति कई विकास क्रमों के आधार पर होते हुए दिखती है। तो यह भी स्टेटमेंट सही है। फिर भारत में गोंडवाना शिलाओं में कोयले का बृहत्तम भंडार मिलता है। तो मैंने बताया यहाँ पर कि जब वनस्पतियां यहाँ पर जमी, उनका सेडिमेंटेशन हुआ, वही वनस्पति, सेडिमेंटेड वनस्पति आगे चलकर कोयले का एक भंडार के रूप में आज हमको देखने को मिलता है। लेकिन जो तीसरा स्टेटमेंट है, भारत के पश्चिमी समुद्र तट का निर्माण नदियों की जमाव क्रिया द्वारा हुआ है, यह गलत है, क्योंकि जब आप देख रहे हैं कि जो पश्चिमी भाग का पश्चिम भाग उसमें तीव्र ढाल है, अर्थात वहां से नदियां जब फ्लो करेंगी तो बहुत तेजी से फ्लो करेंगी। और प्रायद्वीपीय भारत क्योंकि पुराना है, अर्थात वह मैच्योर स्टेज में है, मतलब वहां पर इरोजन होना बहुत ही अब मुश्किल हो चुका है। तो नदियां तेज गति से जाएंगी, छोटी नदियां रहेंगी और मैच्योर्ड हो जाने के कारण वहां पर इरोजन नहीं होगा। साथ ही हम ये भी देखते हैं कि जब भारतीय प्लेट यूरोपियन प्लेट से टकराया था तो यह पश्चिम से पूर्व की ओर में थोड़ा सा झुक गया था, जिस वजह से ढाल भारत का पश्चिम से पूर्व की ओर है।
तो नदियों द्वारा जो बनाया जाता है वो पूर्वी घाट में बनाया जाता है, पूर्वी तट पर बनाया जाता है, पश्चिमी तट पर नहीं बनता वो भाग। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि जो सी स्टेटमेंट है वह स्टेटमेंट गलत है और इस प्रकार से हमारा यही सही ऑप्शन भी बनता है। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। हिमालय की रचना समांतर वलय श्रेणियों से हुई है, जिसमें से प्राचीनतम श्रेणी है option A Shivalik, option B निम्न हिमालय, ऑप्शन सी बृहद हिमालय श्रेणी, ऑप्शन डी धौलाधार श्रेणी। तो चलिए इसकी जानकारी के लिए हिमालय के विभिन्न चरणों पर विकास क्रम देख लेते हैं। हमें यह पता है कि हिमालय का उत्थान और विकास सेनोजोइक एरा पर हुआ था। इस सेनोजोइक एरा का जो पीरियड था टर्शरी, इस टर्शरी के जब आप विभिन्न इपोक देखते हैं तो क्या समझ में आता है, जरा देखते हैं। सबसे पहला जो इपोक था वह था पेलियोसीन, दूसरा था इयोसीन, तीसरा था ओलिगोसीन, चौथा था मायोसीन और पांचवा इपोक था प्लायोसीन। अगर समय अवधि आप देखें तो यह पैंसठ मिलियन वर्ष, यह पचपन मिलियन वर्ष पूर्व, यह पैंतीस मिलियन वर्ष पूर्व, यह चौबीस मिलियन वर्ष पूर्व और प्लायोसीन आपका दो मिलियन वर्ष पूर्व तक की कहानी है। जब हम इन दोनों काल पर देखते हैं तो इन दोनों कालों पर जब टेथिस सागर का संकुचन हुआ था, कंप्रेशन हुआ था, तो हमें देखने को मिलता है इस काल पर टेथिस सागर का कंप्रेशन और साथ ही इसके अंत तक हमें I T S Z बनता हुआ दिखता है। I T S Z क्या है? इंडो सेंको सचर जोन, आप इसे कह सकते हैं ट्रांस हिमालय और हिमालय के बीच का भाग, आप इसे कह सकते हैं यूरोपियन प्लेट और भारतीय प्लेट के बीच का भाग। जब हम इस काल पर आते हैं ओलिगोसीन पर, तब I T S Z के बाद की भूमि का उत्थान होता है, जिसे हम बृहद हिमालय या ग्रेटर हिमालय कहते हैं, और इस काल के अंत तक एम सी टी बनता है, मेन सेंट्रल थ्रस्ट, अर्थात ग्रेटर हिमालय के या फिर बृहद हिमालय के दक्षिण वाला भाग। जब हम मायोसीन पर जाते हैं तब एम बी एफ तक का भाग बनता है, अर्थात एम सी टी के बाद फिर से भूमि ऊपर उठती है और एम बी एफ तक पहुंचती है इस समय के अंत तक, जिसे हम लेसर हिमालय या लघु हिमालय कह रहे हैं। जब प्लायोसीन पर आते हैं तब सबसे बाहर वाला हिमालय का भाग उठता है और उसे हम कहते हैं आउटर हिमालय प्लायोसीन, जो एच एफ एफ तक बनता है, हिमालयन फ्रंट फॉल्ट। तो इस तरीके से जब आपको समझ में आ गया कि यहाँ पर ग्रेटर हिमालय का निर्माण हुआ, यहाँ लेसर हिमालय का और यहाँ पर शिवालिक का, तो इस आधार पर सही ऑप्शन चुनते हैं, क्योंकि ऑप्शन पर क्वेश्चन पर पूछा गया सबसे पुराना। तो पुराना अगर आप देखें तो इसका होगा बृहद हिमालय, क्योंकि ये हमको दिख रहा है ओलिगोसीन अर्थात 35 मिलियन वर्ष पूर्व की कहानी है। उसके बाद अगर आप निम्न हिमालय को देखें तो बृहद हिमालय के बाद इसका निर्माण हुआ है। शिवालिक तो सबसे अंतिम में हुआ है और धौलाधार श्रेणी क्योंकि लेसर हिमालय का भाग है और लेसर हिमालय भी ग्रेटर हिमालय के बाद निर्मित हुआ है तो यह भी उससे नवीन होगा। तो इस तरीके से जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं उसमें सबसे प्राचीन उससे उसमें सबसे प्राचीनतम हमें बृहद हिमालय देखने को मिल रहा है। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, जब आप हिमालय की यात्रा करेंगे तो आप निम्नलिखित को देखेंगे, जैसे गहरे गड्ढे, डीप गॉर्जेस कहते हैं इसे, यू घुमाव वाले नदी मार्ग, समांतर पर्वत श्रेणियां और चौथा है भूस्खलन के लिए उत्तरदायी तीव्र ढाल प्रवणता। उपयुक्त में से कौन से हिमालय के तरुण वलित पर्वत या नवीन मोड़दार पर्वत के साक्ष्य कहे जा सकते हैं? अब इस हिमालय को जब आप नवीन कह रहे हैं, आपने अभी देखा कि सेनोजोइक काल पर मतलब पैंसठ मिलियन वर्ष से लेकर दो मिलियन वर्ष पूर्व तक की कहानी में हिमालय बन जाता है अलग-अलग यहाँ पर पैरेलल सीरीज के आधार पर। नवीन कहने का तात्पर्य क्या? नवीन कहने का तात्पर्य यह है सबसे पहले तो समय के आधार पर कि जब से पृथ्वी का उत्पत्ति हुई है तब से लेकर ये पैंसठ मिलियन वर्ष अगर आप देखें तो बहुत ही नवीन आपको दिखेगा, क्योंकि पृथ्वी जो है पैंतालीस सौ या छियालीस सौ मिलियन वर्ष पूर्व पहले इसका उत्थान हो चुका है। तो जब आप देख रहे हैं कि पैंसठ से तो ये नवीन है। अब नवीन होने की विशेषता क्या? नवीन कहने का अर्थात यह है कि जो पत्थर होते हैं, जो मिट्टियां होती हैं, जो उसके कण होते हैं, वो अभी तापमान और दाब के प्रभाव में उतने नहीं आए हैं जितने प्राचीन काल में निर्मित भू आकृतियां आ चुकी हैं। किसी भी भू आकृति को, भूस्थल को समय के साथ-साथ एक अच्छा तापमान और प्रेशर भी चाहिए जहां पर इसके मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़ सकें। समय के साथ साथ जब ये जुड़ जाता है तब आप इसे कहेंगे कि अब ये प्राचीनतम हो गए हैं, मैच्योर्ड स्टेज हो गए हैं। जब ये जुड़ चुके होते हैं, जब मैच्योर स्टेज में आ जाते हैं, तब इन पर किसी एक्सोजेनिक फोर्सेस का विशेष प्रभाव नहीं पड़ता, अर्थात हवाओं का, नदियों के पानी का, इनसे टकराते भी हैं तो बहुत ज़्यादा ताकत चाहिए इन्हें तोड़ने के लिए और इनको अपने साथ बहाने के लिए। लेकिन नवीन कहने का अर्थ यह है कि अभी इनके अंदर में, इनके आपस में, कणों के आपस में एक अभी वो मजबूत स्थिति, मजबूत जोड़ का निर्माण नहीं हुआ है। और किसी भी तरीके से जब कोई एक्सटर्नल एजेंट आते हैं तो उनके प्रभाव में आकर ये टूट जाते हैं, अलग हो जाते हैं या बह जाते हैं। अब अगर आप देखें कि नवीन का ये विशेषता है तो पहला स्टेटमेंट जो कहता है कि गहरे गड्ढे, गहरे गड्ढे कैसे बनेंगे? जब नदियां यहां से फ्लो करेंगी, इस पर से फ्लो करेंगी, तब देखेंगे कि भाई ये कमजोर हैं, अभी मैच्योर स्टेज पर नहीं आए हैं, तो नदियों के जो पानी है वो आसानी से इन कणों को अपने साथ लेकर बह जाएंगे।
तो जब लेकर बहते जाएंगे तो लगातार ये जब बहुत ही लंबी अवधि तक चलता जाएगा तब ये इरोडेड होते होते गहरे गड्ढे बन जाएंगे या फिर आप कह सकते हैं घाटियां भी बन जाती हैं। दूसरा स्टेटमेंट कहता है यू टर्न लेने वाली नदियां। तो नदियां भी ऐसे, नदियां यू टर्न कैसे लेती हैं? नदियां कहीं एक जगह पर इरोजन किए और जब दूसरे जगह पर deposition, erosion, deposition, erosion, deposition चलता रहता है तब नदियों का मार्ग कुछ इस प्रकार से हो जाता है, जिसे आप विसर्प भी कहते हैं या यू टर्न भी आप कहते हैं। ये क्यों होता है? क्योंकि नदियां किसी एक क्षेत्र पर डिपोजिशन कर रही हैं तो कहीं एक क्षेत्र से इरोजन कर रही हैं, और ये इरोजन और डिपोजिशन बहुत ही आसान होगा उन क्षेत्रों पर जहां पर भू आकृतियां नवीन होंगी, अभी ये मजबूत नहीं हुई हैं। तीसरा स्टेटमेंट कहता है समांतर श्रेणियां। तो समांतर श्रेणियां तो हिमालय की एक विशेषता तो है ही, और ये क्यों? क्योंकि अलग-अलग काल पर इनका अलग-अलग निर्माण हुआ है। चौथा स्टेटमेंट कहता है कि भूस्खलन के लिए उत्तरदायी ढाल। अब वलन की प्रक्रिया से ये हिमालय ऊपर उठ रहा है, अभी भी उठ रहा है, और ऊपर उठते उठते इसमें अब गुरुत्वाकर्षण का भी प्रभाव लग रहा है। अब हमको ये भी पता है कि यह हिमालय नवीन है, मतलब कण कमजोर हैं, गुरुत्वाकर्षण इसे खींच भी रहा है, और साथ ही आप देख रहे हैं कि जब यहाँ से नदियां बह रही हैं तो इन कणों को और कमज़ोर करते जा रही हैं, क्योंकि इनके बीच से, इनके मध्य से प्रभावित हो रही हैं। जब बरसात हो रही है तो भी इन कणों को कमज़ोर किया जा रहा है। तो जब यह इतने कमज़ोर हो जाएंगे कि गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में आकर ये आपस में साथ छोड़कर नीचे चले आए, नीचे खसक जाएं, उसे ही आप भूस्खलन कहेंगे, और ये भी नवीनतम होने के कारण होता है। तो इस प्रकार से इन चारों कथनों को आप कह सकते हैं कि ये हिमालय के नवीन होने के साक्ष्य हैं, और इस प्रकार से हमारा सही ऑप्शन बनता है ऑप्शन डी। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है पूर्वी हिमालय की तुलना में ट्री लाइन का ऊंचाई मान पश्चिमी हिमालय में होता है अधिक, कम, वैसा ही, असंबंधित, परिवर्तित। यह ट्री लाइन क्या है? वृक्ष रेखा। वह रेखा जिसके ऊपर वृक्ष प्राकृतिक रूप से उगने में सक्षम ना हो उसे आप ट्री लाइन कहेंगे। अर्थात ट्री लाइन वो लाइन है जहां तक आखिरी तक आपको वृक्ष के साक्ष्य मिलते रहेंगे। अब यहां पर पश्चिमी हिमालय और पूर्वी हिमालय से संबंधित कंसेप्ट की बात हो रही है, तो जरा इस कंसेप्ट को जोड़कर इसका आंसर निकालते हैं। हम यह देखते हैं कि जब यूरेशियन प्लेट से भारतीय प्लेट आकर टकराया था तब सबसे पहले टकराव हुई थी पश्चिमी भाग से, वेस्टर्न साइड से। अब क्योंकि जब ये पहले टकराया यहां पर, तो जब तक पूर्वी भाग आकर यहां पर टकराता यूरेशियन प्लेट से, तब तक यह पश्चिमी भाग काफी अंदर तक समाहित हो चुका था, जिस कारण से हम यह देखते हैं कि जो वेस्टर्न पार्ट है या पश्चिमी हिमालय का भाग है, उसकी जो अक्षांशीय स्थिति है, लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन है, वो काफी दूर तक देखने को मिलता है।
अब अगर लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन अक्षांशीय स्थिति पश्चिमी भाग का काफी अंदर तक है तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर तापमान तुलनात्मक रूप से पूर्वी हिमालय से कम होगा, क्योंकि जब आपकी अक्षांशीय स्थिति ऊपर होते जाएगी तो जो सूर्य का तापमान या जो तापमान होगा, वार्षिक तापमान होगा, वह कम होने लगता है। इसके बारे में हम डिटेल देखेंगे जब अक्षांशीय और देशांतरीय स्थितियों के बारे में समझेंगे। अब अगर पश्चिमी हिमालय की आप बात कर रहे हैं जहां पर तापमान कम हो गया है पूर्वी हिमालय की तुलना से, तो जाहिर सी बात है कि वर्षा की मात्रा में भी कमी देखने को मिलेगी, क्योंकि तापमान और वर्षा पर आपको सीधा संबंध देखने को मिलता है। और अगर तापमान कम है, वर्षा की मात्रा कम है, तब वनस्पति भी अगर आप देखें तो वनस्पति को जितनी ज़्यादा विकास के लिए सहूलियत वातावरण पूर्वी हिमालय पर मिल रहा था, उतना पश्चिमी हिमालय पर नहीं मिलेगा। तो हम यह कह सकते हैं कि पश्चिमी हिमालय की ट्री लाइन पूर्वी हिमालय की ट्री लाइन से नीचे ही होगी। अर्थात अगर मैं हिमालय में चढ़ता जाऊं तो मुझे वह रेखा बहुत जल्दी मिल जाएगी जिसके ऊपर अब वृक्ष नहीं मिलने वाले तुलनात्मक रूप से पूर्वी हिमालय से। तो इस प्रकार से इसका सही ऑप्शन हो जाता है कम, जो कि लिखा हुआ है ऑप्शन बी पर। चलिए अब हम कुछ प्रश्न सॉल्व करते हैं भारत की स्थिति और विस्तार के आधार पर। तो पहला प्रश्न है, भारत का सुदूरस्थ दक्षिण बिंदु सदर्न मोस्ट पॉइंट है कन्याकुमारी पर, ऑप्शन ए है, बी रामेश्वरम पर, सी इंदिरा पॉइंट पर और डी पॉइंट कालीमेर पर। तो देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट होता है, दक्षिणतम बिंदु कहा गया है। भारत के दो दक्षिणतम बिंदु होते हैं, एक मुख्य भाग के, मतलब भारत का जो मुख्य भूभाग है उसका दक्षिणतम बिंदु तो यह होगा कन्याकुमारी, केप कोमोरिन 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर पर स्थित होगा। जब कहा जाएगा सदर्न मोस्ट तो यहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह के निकोबार के सबसे दक्षिणतम स्थित इंदिरा पॉइंट को कंसिडर किया जाएगा, जो है 6 डिग्री 45 मिनट नॉर्थ पर स्थित। तो इस आधार पर इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वह होगा सही उत्तर ऑप्शन सी इंदिरा पॉइंट पर। चलिए अब हम यहाँ पर देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कहता है, भारत के राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य को इंगित करता है? संतानवे डिग्री 25 मिनट पूर्व और 68 डिग्री 7 मिनट पूर्व, यह पश्चिम और पूर्वी हमको यहाँ पर बिंदुएं दिख रहे हैं। किबिथू स्थित है अरुणाचल प्रदेश पर और गौरमोता स्थित है गुजरात पर। तो इस प्रकार से गुजरात और राजस्थान इसका सही आंसर होगा और हमारे दिए गए ऑप्शन के आधार पर यह हो गया ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश और गुजरात। अगला प्रश्न बनता है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। गुजरात, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, झारखंड, ये चार राज्य दिए हैं और कूट यहाँ पर दिए हुए। तो देखिए कर्क रेखा 23 डिग्री हाफ मिनट नॉर्थ पर स्थित है और यह भारत के मध्य से होकर गुजरती है। आप कह सकते हैं भारत को दो हिस्सों में विभाजित करती है और यह 8 राज्यों से होकर गुजरेगी।
गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ये वो आठ राज्य हैं जहां से कर्क रेखा गुजरती है। तो सही ऑप्शन के आधार पर अगर देखा जाए तो एक, दो और चार होगा, क्योंकि यहाँ पर उत्तर प्रदेश को सम्मिलित नहीं किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश से ये नहीं गुजरेगा क्योंकि यह छत्तीसगढ़ से गुजरेगा। जस्ट आप ये कह सकते हैं कि थोड़ा और ऊपर होता तो शायद उत्तर प्रदेश को भी टच कर ले जाता। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। यह प्रश्न भारतीय समय मानक रेखा पर आधारित है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पर। अब यह रेखा कहाँ से गुजरती है तो हमें पता है कि यह रेखा बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व से गुजरती है। अब इसी आधार पर यह प्रश्न है कि गुजरात के सबसे पश्चिमी गांव, गुजरात के सबसे पश्चिमी गांव और अरुणाचल प्रदेश के सबसे पूर्वी छोर पर स्थित वलांग के समय में कितने घंटे का अंतराल होगा। अब हम देखते हैं कि इन दोनों पॉइंट्स के बीच में कितने समय के अंतराल को पूछ रहा है यहाँ पर, तो जरा समझते हैं कि यह है क्या। अगर आप देखें 68 डिग्री और 97 डिग्री, तो पश्चिम से पूर्व के बीच में हमें ये जो अंतर देखने को मिल रहा है ये लगभग 30 डिग्री का देखने को मिल रहा है। अब हम देखते हैं कि पृथ्वी 330 डिग्री का घुमाव 24 घंटे में पूर्ण कर देती है और अगर इसे एक घंटे के आधार पर देखा जाए तो ये हमें 15 डिग्री घूमता हुआ दिखेगा। तो अगर पंद्रह, एक घंटे पर 15 डिग्री हो रहा है और यहाँ पर है 30 डिग्री, तो अर्थात दो घंटे का अंतर हमने को देखने को मिलेगा। इसी अंतर को सॉल्व करने के लिए ये मानक रेखा खींची गई, जो कि दोनों ही क्षेत्र से, दोनों ही बिंदुओं से 15-15 डिग्री के डिस्टेंस पर है, अर्थात एक मिडिल पॉइंट है जहां पर एक एक घंटे का अंतर दोनों को एडजस्ट करना पड़ेगा, सबसे पूर्वी छोर पर बैठा हुआ व्यक्ति और सबसे पश्चिमी छोर पर बैठा हुआ व्यक्ति। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है दो घंटे। तो इस प्रकार से भारत के भूगोल के कुछ प्रश्नों को हमने सॉल्व किया है और लगातार FTR सीरीज के माध्यम से भारत के भूगोल के कंसेप्चुअल क्वेश्चन और खासकर वह क्वेश्चन जो किसी परीक्षा में पूछे गए हैं उनको डिस्कस किया जाएगा एक्सप्लेनेशन के साथ में। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।